आपका एक बार पुनः स्वागत करती हूँ अपने चैनल yours Daily Needs में। इसमें मैं आप अपनी और आपकी घरेलू समस्याएँ, जो हम घर कैसे व्यवस्थित रखें, हमें किन किन चीज़ों की रेगुलर में यूजेस आते हैं और जो परेशानियाँ आती हैं, उन परेशानियों से संबंधित समस्याओं के हल का वीडियो मैं बनाती हूँ। तो आइए आपको हम ले चलते हैं अपने अगले वीडियो की ओर। इससे पहले वाले वीडियो में मैंने kitchen में काम करने का सही तरीका बताया है और उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। फ्रेंड्स, आपका जो सहयोग हमें मिल रहा है उसके लिए बहुत बहुत thank you. आपके ही सहयोग के भरोसे हम धीरे धीरे आगे बढ़ते जाएंगे और मुझे पूरी उम्मीद है कि मेरी बनाई हुई वीडियोस आपको बहुत उपयोगी भी सिद्ध होंगी और आपके काम भी आएंगी और आपके द्वारा किया हुआ एक लाइक मेरी हौसले को बढ़ाएगा ताकि मैं आगे इसी तरह की वीडियोस बनाती रहूँ। इसमें आपको जो भी कमियाँ लिखती हूँ तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में उसे ज़रूर बताइएगा ताकि मैं उन कमियों को सुधार सकूँ। देखिए, इससे पिछली वाली वीडियो में जैसे मैंने आपको बताया कि मैंने kitchen में काम करने का सही तरीका क्या होना चाहिए, इस पर वीडियो बना के डाला है और उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। यदि आप वो देखना चाहते हैं तो उसे देखिए, उसमें आपको बहुत सी tips मिलेंगी। अब आज मैं बात करने जा रही हूँ हमारे kitchen में रेगुलर हमें किन किन चीज़ों को नियमित रूप से साफ़ करना चाहिए। काम करने के साथ तो हम सफाई करते ही हैं, लेकिन रेगुलर बेसिस पे क्या-क्या चीज़ें हैं जिन्हें हमें साफ़ kitchen में रखना ही चाहिए और करना ही चाहिए और जिनको यदि हम नियमित रूप से आदत में डाल लेंगे तो हम, मुझे लगता है उन्हें करने में केवल 10 से 15 मिनट का समय लगेगा और kitchen हमेशा साफ़ सुथरा और व्यवस्थित लगेगा। अब अगली चीज़ जिस बात का हमें ध्यान रखना चाहिए वो है कि kitchen का फ्लोर, kitchen का फ्लोर रेगुलर बेसिस पे उसमें पोछा लगना चाहिए। पोछा लगाते समय यदि आपके kitchen के फ्लोर पे कहीं दाग धब्बे इत्यादि दिखाई दे रहे हैं तो आप लिक्विड सोप डिश वॉश जो आता है उसका उपयोग कीजिए, बेहद साफ़ सुथरा आपका जो फ्लोर है वो दिखाई देगा। यदि दाग धब्बे कुछ ज़्यादा ही ज़िद्दी हैं तो आप बेकिंग सोडा डालकर उसे 10 से 15 गीला कीजिए, उस पर बेकिंग सोडा छिड़क दीजिए, 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। जितने भी दाग धब्बे होंगे आप जब स्क्रब करेंगे तो वो साफ़ हो जाएंगे और आपका फ्लोर साफ़ हो जाएगा। kitchen में जो डस्टबिन है, डस्टबिन की रेगुलर सफाई होना बेहद ज़रूरी है। तो डस्टबिन में आप जो भी पन्नी लगाते हैं, पॉलीथीन लगाते हैं, उसे रेगुलर बेसिस पे बदलिए। यदि आप पॉलीथीन नहीं लगाते हैं और आपने kitchen, तो रेगुलर बेसिस पे आप डस्टबिन को साफ़ कीजिए। kitchen में जो आपके बर्तन, जिस जहाँ भी आप रेगुलर यूज़ करने वाले बर्तन रखते हैं, उनमें यदि गंदगी दिखाई दे उसे रोज़ के रोज़ साफ़ कीजिए, उन्हें कभी भी गंदा मत छोड़िए। डेली बेसिस पे हमारी यूज़ होने वाली चीज़ें जैसे शक्कर पत्ती के डब्बे हैं और हमारा मसाले का कंटेनर है जिसमें हम मसाला रखते हैं, मसाला दानी है, आटे की टंकी, चावल, जिसमें भी आपने ये रखा है उन्हें रेगुलर बेस पे गीले का और सूखे कपड़े से पोंछ दीजिए kitchen से निकलने से पहले। इन सब चीज़ों को यदि आप रेगुलर बेस पर पोंछते हैं तो ये हमेशा साफ़ और चमचमाती नज़र आएंगी और पोंछने में समय भी मुश्किल से 5 या 7 मिनट लगेगा। मिक्सर ग्राइंडर जिसका हम उपयोग करके उसे ऐसे ही किनारे कर देते हैं, तो ध्यान रखिए जब भी आप kitchen की सफाई करके बाहर निकलने वाले हों तो मिक्सर ग्राइंडर पर एक बार नज़र ज़रूर डालिए। यदि वो गंदा दिख रहा है तो उसे पोंछिए और उसे हमेशा कवर करके रखिए। उससे जब भी आप खाना बनाते हैं तो जो धुआं उठता है वो धुआं उस पर नहीं बैठेगा और उसमें चिपचिपाहट नहीं आएगी। तो आप जब भी मिक्सर ग्राइंडर को यूज़ करें तो उसे पोंछ कर ही रखें।
इसी तरह आजकल माइक्रोवेव, हमारे हर kitchen में माइक्रोवेव होता है, तो माइक्रोवेव को भी बेकिंग सोडे वाले पानी से रोज़ नियम से पोंछिए। बेकिंग सोडे को पानी में घोल लीजिए, कपड़े को उसमें भिगोइए और पूरे माइक्रोवेव को अंदर से अच्छे से पोंछ दीजिए, क्योंकि माइक्रोवेव ऐसा स्थान है जिसमें आप खुला खाना रखकर गर्म करते हैं। यदि यहाँ बैक्टीरिया पनपे तो ये बीमारी का घर बनेंगे। और यदि आपको माइक्रोवेव से कोई बदबू आती लग रही हो तो उसमें आधा नींबू काट कर रख दीजिए, या एक बाउल में बेकिंग सोडा लेकर उसमें थोड़ा सा पानी मिलाइए और उसे माइक्रोवेव में रख कर बिल्कुल एक मिनट के लिए ऑन कर दीजिए, तो इससे आपकी बदबू चली जाएगी और माइक्रोवेव में जो आपका स्मेल आ रहा था वो दूर हो जाएगा। माइक्रोवेव की सफाई नियमित रूप से आपको करनी चाहिए। तो इन छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखिए, आपका kitchen हमेशा साफ़ सुथरा रहेगा। नेक्स्ट वीडियो में मैं हर हफ्ते कौन-कौन सी सफाइयाँ kitchen में होनी चाहिए, तो आप इन tips को अमल में लाइए। Thank you friends.